Hi all, welcome to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम shirt collar की drafting सीखेंगे, जिसके लिए नेक लाइन मेजरमेंट जानना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए कैसे लेते हैं नेक लाइन मेजरमेंट। ये है पिक्चर जिसमें हम देखेंगे नेक लाइन को कैसे मेजर करना है। तो देखिए इस पिक्चर में बैक का पार्ट और फ्रंट दिख रहा है। इन दोनों के शोल्डर को जब हम स्टिच कर देते हैं और फिर उसके बाद सेंटर बैक से लेके सेंटर फ्रंट तक हम जब इंच टेप से मेजर करते हैं तो ये नेक लाइन का हाफ हो जाता है। तो सेंटर बैक और सेंटर फ्रंट तक जब हम मेजर करते हैं, सेंटर बैक से लेके सेंटर फ्रंट तक जब हम मेजर करते हैं तो वो हो गया नेक लाइन का हाफ। लेकिन जब हम इसे पूरे राउंड में मेजर करते हैं, सेंटर फ्रंट से शुरू करके पूरा पीछे से लेके वापस जब हम सेंटर फ्रंट तक आते हैं तो ये फुल नेक लाइन होता है। तो हमें चाहिए नेक लाइन का हाफ। जब हम drafting करेंगे उसमें हमें नेक लाइन का हाफ चाहिए। तो अब हम शुरू करते हैं इसकी drafting. तो चलिए शुरू करते हैं। अब सबसे पहले हम एक लाइन मार्क करेंगे सिक्स टू एट सेंटीमीटर। यहाँ पर हम लिख देते हैं कि ये हमने लिया है यहाँ से यहाँ तक सिक्स टू एट सेंटीमीटर। अब इसके बाद एक लाइन और ड्रॉ करेंगे, वो है हमारा नेक लाइन का हाफ। यहाँ लिख देते हैं नेक लाइन का हाफ। अब हम इसका एक स्क्वायर बॉक्स बना देंगे इस तरह से। बॉक्स बनाने के बाद अब हम नीचे इस पॉइंट से बटन स्टैंड का मेजरमेंट लेंगे। शर्ट में जहाँ बटन लगता है ये वो वाला मेजरमेंट है। तो उस बटन पट्टी का जो मेजरमेंट है वो हमने लिया है यहाँ पर, आपको उसे मेजर करना पड़ेगा। जो हमने six to eight centimetre line ली थी उसका सेंटर पॉइंट और इस सेंटर पॉइंट से वन सेंटीमीटर नीचे की तरफ आएंगे और इस तरह से एक और लाइन मार्क कर देंगे। अब नेक्स्ट मार्किंग हम ये जो हमने नेक लाइन का हाफ लिया था इस मेजरमेंट का थ्री फोर्थ लेंगे और इस तरह से एक और लाइन ड्रॉ कर देंगे। थ्री फोर्थ हम लिख देते हैं। अब इस बटन स्टैंड मेजरमेंट का जो हमने निशान लगाया था उसके ऊपर भी एक ये छोटा सा स्क्वायर बना देंगे और इस पॉइंट से ऊपर की तरफ ज़ीरो पॉइंट सेवन सेंटीमीटर लेंगे।
अब इस तरह से शेप दे देंगे। अब इस पॉइंट से पॉइंट फाइव अंदर की तरफ लेंगे और ये शेप दे देंगे। ऊपर की तरफ आपकी मर्ज़ी है, आप कॉलर को कितना लंबा करना चाहते हैं। पॉइंट इसका इस तरह से तिरछी लाइन बनाएंगे और इस तरह से शेप दे देंगे। नीचे से पॉइंट टू फाइव का निशान लगाएंगे और फिर इसको भी आगे इस तरह से मिला देंगे। तो ये हो गई हमारी कॉलर की ड्राफ्टिंग। यहाँ लिख देते हैं collar drafting. I hope आपको ये वीडियो समझ आया होगा। Thank you, bye bye, take care.